दोस्तों, आप सबको क्या लग रहा था कि मैं बदल जाऊंगी? मैं नहीं बदलूंगी, मुझे सच बोलने की आदत है, ठीक है। और आज की वीडियो में मैं फिर से बात करूंगी सोनू विकास और सोनू की सौतन राधिमा के बारे में, ठीक है। मैं, मुझे किसी से डर नहीं है, मुझे सच बोलने से मुझे कोई रोक नहीं सकता। बहुत सारे बोलते हैं लोग कि दीदी राधिमा है कौन? तो जब मेरी शादी हुई थी ना, और शादी होके जब मैं दिल्ली में आई थी ना, तो 2012-13 में एक राधिमा थी। आप गूगल में टाइप करोगे ना तो वो राधिमा जो है, राधिका नहीं राधिमा, ठीक है, वो गूगल में टाइप करोगे ना तो आपको दिख जाएगा। ये बहुत लंबी चौड़ी यहाँ तक टीका लगाती थी, ठीक है। और ये राधिमा का क्या था ना कि वो एक तो साधु संत थी, ठीक है, लेडी साधु थी। और ये राधिमा का क्या खासियत था आपको पता है? राधिमा जो है मतलब सभी मर्दों को गोद में जाके आशीर्वाद देती थी, ठीक है। तो अब तो राधिमा है नहीं, बैन हो गई है। पहले बहुत ज़्यादा चर्चा में आई थी, क्योंकि इसका चर्चा में आना बड़ा मतलब लोगों को अजीब सा लगने लगा था कि आखिर में ऐसी कौन सी संत है कि एक औरत जो है अपने आप को पवित्र रखने के लिए कोई आ, मर्द को छूने नहीं देती है। और ये राधिमा जो है ऐसी संत है कि दूसरे को गोदी में जाके, मर्दों के गोदी में जाके, औरतों के नहीं मर्दों को गोदी में जाके आशीर्वाद देती थी, ठीक है। तो आज से मैं आ, सोनू की जो सौतन है ना उसको मैं राधिमा नाम रखी हूँ, क्योंकि उसे भी बहुत ज़्यादा दूसरे की मर्द जो है बहुत ज़्यादा पसंद आती है, ठीक है। दूसरे की ज़िंदगी को बर्बाद करने में बहुत आगे है। तो आप सबको क्या लग रहा था कि मैं चुप बैठूंगी? आप सबको क्या लग रहा था कि मैं चुप बैठूंगी? मुझे ना सच बोलने की आदत है, ठीक है। और मैं सोनू की परेशानी में देख रही हूँ, सोनू गलत है कि सही है मुझे दिख रहा है, इस वजह से मैं शायद सोनू की मदद कर रही हूँ। मुझे सच्चे लोग अच्छे लगते हैं और मुझे सच बोलना अच्छा लगता है, ठीक। सोनू के साथ अन्याय हुआ है, गलत हुआ है, ठीक है, धोखा हुआ है, तो मुझे पता है कि सोनू गलत है कि कौन सही है, ठीक है। और रही बात कि सोनू का पति हॉस्पिटल में भर्ती था, तो सोनू की सौतन तो इतना सेवा कर रही है, पैर दबा रही है, पैंट पहना रही है, सब कुछ कर रही है, मगर सोनू कहाँ लापता है? असली पत्नी कौन है? जो अपने पति का रात दिन साथ रहेगी वो असली पत्नी कहलाती है ना। सिर्फ सोनू वीडियो वीडियो में ही कर करके पति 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 करती है, जब रियलिटी आती है का दिखाने का तो सोनू तो बहुत पीछे रहती है। ऐसे ऐसे कमेंट को ये राधिमा जो है लाइक कर रही है, जो सोनू के खिलाफ गाली जो हेट कमेंट दे रहा है, सोनू के बच्चे के ऊपर जो हेट कमेंट कर रहा है, ऐसे ऐसे कमेंट को ये राधिमा जो है लाइक कर रही है उस कमेंट को। सोनू की सौतन का नाम है राधिमा, ये औरत इतनी घमंडी है, इतनी नीच है कि उसको मैं नाम भी नहीं लूँगी, ठीक है। मैं ये वीडियो सोनू के लिए बना रही हूँ, तो जो सोनू से प्यार करते हैं ना वही सब देखना, ठीक है। और जो हल्के दिल वाले हैं ना ये वीडियो को बिल्कुल भी मत देखना, कमज़ोर दिल वाले इस वीडियो को बिल्कुल भी मत देखना, ठीक है। तो यहाँ पे मैं बात कर लूँ कि सोनू जो है दो दिन से अपने पति विकास के साथ ही थी, ठीक है। मगर यहाँ पे राधिमा जो है लगातार तीन चार वीडियो डाल चुकी थी और फिर भी राधिमा जो है कभी भी उस बात को जिक्र नहीं कर रही थी जो सोनू के खिलाफ कमेंट आ रहे थे, गंदे कमेंट आ रहे थे, हेट कमेंट आ रहे थे। उस कमेंट को कभी भी ये औरत रिप्लाई नहीं दिया, ना कमेंट के थ्रू ना ही वीडियो के थ्रू। तो ये जब अपनी पर्सनल लाइफ को अगर सोशल मीडिया पे रखती है ना तो इस इसका कोई हक नहीं बनता है कि ये दूसरे के ऊपर लीगल एक्शन ले या कोई भी करके चीज़ों का स्ट्राइक दे या कुछ भी करे, ठीक है। अगर इतनी ही प्यारी है तुम्हारी अपनी पर्सनली लाइफ, पर्सनल लाइफ, तो तुम अपने कैमरे के सामने क्यों करती हो? फिर कैमरे के कैमरे के सामने जब तुम करोगी और गलत हरकतें करोगी, पब्लिक में गलत चीज़ें दिखाओगी, तो पब्लिक तुम्हारे ऊपर उंगली उठाएंगे ही उठाएंगे। अगर तुम गलत चीज़ों को सपोर्ट करोगी तो जो सही चीज़ होता है उसको तुम क्यों नहीं साथ देती है? दोस्तों दो दिन से सोनू जो है हॉस्पिटल में थी। ये तो विकास मुंह से अपना बोला कि सोनू मेरे साथ ही थी, मैं बोला कि बच्चे को इन्फेक्शन हो जाएगा इसलिए मैंने सोनू को भेज दिया। तो यहाँ पे विकास के ऊपर भी उंगली उठ रहा है कि क्यों सिर्फ सोनू के ही बच्चे के इन्फेक्शन होंगे, पिंक राधिमा के बच्चे का इन्फेक्शन नहीं होगा? राधिमा के भी तो दो दो बच्चे हैं, फिर और रात दिन क्यों है? तो इसकी मैं सच्चाई बताती हूँ दोस्तों। जो सोनू कपड़ा लेके गई थी ना विकास के लिए, वो पिंक सोनू जो है रात भर रुकना चाह रही थी, अपने पति के साथ टाइम स्पेंड करना चाह रही थी, मगर ये राधिमा जो है इतनी गिरी हुई नालायक औरत है कि ये औरत सोचती है कि सोनू को तो विकास से भी लाखों मतलब कोस दूर फेंक दूं, ठीक है, इर्द गिर्द भी ना सोनू मर रहा है, ठीक है। क्या पता मर्द की नीयत होती है, कब इसका नियत पिघल जाए। राधिमा के मन में ये डाउट हमेशा बना रहता है, सोनू से जलती है, ठीक है। और सोनू को ये गाली क्यों दिलवाया सोशल मीडिया पे? दो वीडियो, तीन वीडियो, चार वीडियो डाल दिया, ताबड़तोड़ ताबड़तोड़। ये वीडियो डाल रही थी कि पति के सेवा करने जा गई थी। क्या दिखाना साबित कर रही है, क्या पब्लिक में दिखाना चाह रही है ये?
तुम्हारा पति पूरी जवानी पूरी कमाई तुम्हारे ऊपर समर्पित किया है अपना, तो तुम जो पेमेंट कर रही है चाहे कुछ भी बोल रही है और अब अपनी सौतन सोनू को तू गाली दिलवा रही है, बेशरम, तुम्हें शर्म नहीं आता? चुल्लू भर पानी में डूब के मर जा, तू क्या साबित करना चाह रही है? और ये यही असली पत्नी का पहचान होता है कि पति एक तरफ बीमार है और दू, दूसरी तरफ पति को ही बोले कि तुम खाली सिर्फ ठीक हो जाओ फिर तो मैं डिवोर्स लूंगी ही लूंगी। पब्लिक को तुम पागल बना रही है, पब्लिक बेवकूफ है, क्या समझ रखा है पब्लिक को? पब्लिक के पास कोई दिमाग नहीं है ना। अपने आप को इंटेलिजेंट ये बेवकूफ औरत समझती है कि मत पूछो। ये इसका एक एक बात गलत होता है, फिर लास्ट में वीडियो प्राइवेट कर लेती है। दिवाली के दिन जब ये शॉपिंग करने के लिए गई थी, जिसमें अपने बच्चे के लिए बोल रही थी पचास हजार के मैंने शॉपिंग किया, सोनू के बच्चे के लिए ए पाँच सौ का भी कपड़ा नहीं खरीदा। तो जहाँ पे ये बोल रही थी कि मैंने इसके लिए वो लिया, इसके लिए वो लिया, जूता चप्पल सब कुछ दिखाई, पटाखे दिखाई, ये बेशरम औरत अकेले शॉपिंग पे नहीं गई थी, ठीक है। जो बोल रही थी ना कि कैमरामैन ए है, एक बच्ची का गार्ड के बे, बेटी को दिखाया था, हर्षु, हर्षु बोल रही थी ना कि ये हर्षु है, ये गार्ड की बेटी है, ये कैमरामैन बनेगी। आप सब बोलते हो ना कि विकास जी हमारे साथ है, तो नहीं है। ये औरत फिर से झूठ बोली थी, ठीक है। और रात को जाग जाग के इसको वीडियो का वीडियो लाइव करके और कमरे दिखाने की क्या जरूरत पड़ जाती है, ये पहले बताओ। ये औरत इतनी झूठी मक्कार लुच्ची है कि मत पूछो। ये औरत विकास का एक जूता पड़ा हुआ था, चप्पल पड़ा हुआ था, ये नहीं कि छोड़ के चला गया है तो वो पुराना जूता है। विकास इसी के घर में, नालायक औरत के घर में ही रहता है, ठीक है, अपनी दूसरी बीवी के पास ही रहता है। और जब एक पड़ोसी ने मुझे पर्सनली कांटेक्ट किया और मुझे पर्सनली चीजें बताया कि मैं इस नालायक औरत का पड़ोसी हूं, मैंने देखा है विकास को अपने आंखों से, और इसके भी कमेंट में जाके कमेंट किया है। और तो ये ये गंदी औरत बोलती है दिवाली है, पर्व त्योहार है, फेस्टिवल है, मैं उस बच्चे से उस उसका उसका बाप होने का हक कैसे छीन सकती हूँ, बच्चे से बाप का हक मैं कैसे छीन सकती हूँ? तो तू झूठ फिर क्यों बोल रही है कि विकास मेरे साथ नहीं है, मेरे साथ नहीं है? जब विकास को तबीयत खराब हुआ था तो वो विकास तुम्हारे साथ ही था, ये हंड्रेड परसेंट गारंटी है। विकास कभी भी कोई हो कोई रूम नहीं लिया किराए पे, नहीं फ्लैट लिया किराए पे, ठीक है। शुरू से तुम दोनों की एक सोची समझी साजिश है ठीक है। पब्लिक को तुम पागल समझ रही हो, बेवकूफ औरत, इतनी झूठी है कि मत पूछो। और रिएक्शन चैनल वालों को ये धमकाती है। पहले तो तू अपने आप को लीगल एक्शन कर ले कि तूने क्या किया है, एक बसा बसाया पति पत्नी को अलग किया है। पहले तुम अपने बारे में सही से पुलिस स्टेशन में जाके जांच पड़ताल कर ले, फिर दूसरे को बुलाना जांच पड़ताल करवाने के लिए। पहले तो तू अपने आप को सफाई देना कि मैंने एक ऐसे शख्स से शादी किया था जो ऑलरेडी शादीशुदा था, वो दो बच्चे का बाप बना हुआ था, ठीक है। मुझे पूरी जानकारी थी, मगर मेरे सर पे प्यार का भूत सवार था साहब, तो मैं क्या करती, फिर अपने प्यार के लिए मैंने शादी कर लिया, क्योंकि मैंने, अ, मैं इस बंदे से इतना प्यार करती थी, इतना प्यार करती थी कि मेरे रग रग में, नस नस में ये आदमी बसा हुआ था। वो आदमी को मैं निकाल ही नहीं पा रही थी। और ग्यारह बारह साल में मुझे प्यार हो गया था, वो भी बताना, वो भी रिपोर्ट में जाके लिखवाना, ठीक है। और वो भी बोलना कि साहब मैं टेंथ क्लास में फेल हो गई थी और मैं बायोलॉजी का स्टूडेंट हूँ, ठीक है। फिर बोलना कि मैं अपने जिससे मैं प्यार करती हूँ ना, जिससे मैंने, मैं अपने माँ बाप पूरी दुनिया के लिए लड़ा, आज मैं उसी आदमी को मैं डिवोर्स भी दे रही हूँ, वो भी जाके बोलना, ठीक है। मैं उस आदमी को डिवोर्स दूंगी और मुझे डिवोर्स देने से कोई नहीं रोक सकता, क्योंकि साहब मैं बहुत बड़ी लालची हूँ। मैंने उस टाइम कुछ और सोचा था कि ये जो है अपनी पहली बीवी को लात मार के घर से बाहर निकाल देगा, मगर ये तो मेरे ऊपर खड़ा ही नहीं उतर रहा है, अपनी बीवी को तो घर से बाहर ही निकाल, नहीं निकाल, निकाल रहा है पहली बीवी को, तो मैं तो डिवोर्स लूंगी, क्योंकि साहब मैं बहुत बड़ी लालची औरत हूँ। ये भी जाके बताना, ठीक है, कि मैं एक हंसता खेलता खुश खुशहाल फैमिली के घर मैंने बर्बाद किया है, ये भी जाके बताना। जो झूठी मक्कार लुच्ची है ना एक नंबर की, सब कुछ बताना पहले अपने आप को और अपनी सौतन को पहले इंसाफ दिलाओ। तू जो दूसरे का हक मार रख के बैठी है ना, पूरी जवानी तेरे ऊपर विकास समर्पित किया है, पूरी कमाई जो है तेरे ऊपर विकास समर्पित किया है, तो तू पैसे गिन गिन के पब्लिक को तू क्या दिखाना चाह रही है? विकास कभी भी फ्लैट किराए पे नहीं लिया, ना ही किराए पे कोई मक-, अ, रूम लिया है। विकास तेरे साथ शुरू से ही है, सिर्फ सोनू को तू हेट दिलवा रही है पब्लिक से, गाली सुनवा रही है पब्लिक से, इतनी सीधी थी तभी तू इसकी घर बर्बाद किया। शायद जिस तरीके से अभी वो अपने हक के लिए लड़ रही है ना, शायद उस टाइम वो अपने हक के लिए लड़ती ना तो तेरे को ना लात मार के सड़क पे दोनों पति पत्नी को दुनिया के सामने, समाज के सामने इतना बेइज्जती करती, इतना तुझे नीचा दिखाती ना कि दोनों के दोनों समाज में मुंह दिखाने के लायक नहीं रहती। मगर सोनू अपने पति के कारण तुझे बर्दाश्त किया और तू जो है इसके सर पे ही मतलब चढ़ के तांडव कर रही है, इसके जीना ही मुश्किल करके रख दिया है। अभी तेरे पति का तबीयत कैसे खराब हुआ, बोल रही है कि हार्ट ब्लॉकेज हुआ। बेशरम, तेरे को इतना भी नहीं सु-, दिखता कि हार्ट कितना, हार्ट वाली जो प्रॉब्लम होती है कितनी दिक्कत लाती है, कितना दर्दनाक होता है, कितना खतरनाक होता है, और तू इसको हार्ट अटैक का तो मजाक समझ रही है। ये बंदा मौत के मुंह से निकल के आ रहा है तुम्हारा पति, और तू इसको इस तरीके से ट्रीट कर रही है। एक तो मुस्कुरा रही है, ऊपर से मुस्कुरा मुस्कुरा के बोल रही है कि मैं अपनी जिद पे अड़ी हुई हूँ, मैं तो इसको डिवोर्स दूंगी ही दूंगी उनकी, मैं अपनी बातों से नहीं मुकरी हूँ। क्या साबित कर रही है तू? पहले पब्लिक को खुल के क्यों नहीं बता रही है? पहले नंबर तो तू बोली सोनू को कि मुझे विकास जी से अलग करवा रही है, अगर मैं विकास जी से अलग हो जाऊं तो मैं न जी पाऊंगी, ना ही विकास जी जी, जी पाएगा, दोनों एक दूसरे के बिना मर जाएंगे। अगर अलग ही करवाना है ना तो प्यार से अलग करवाओ, ठीक है, नहीं तो मेरी बददुआएं लगेगी। यही बोली थी ना सोनू को। फिर दूसरे वीडियो में बोलती है कि सोनू भाग गई थी दूसरे लड़के के साथ, तब हम और विकास जो है रिलेशन में आए थे। कितनी झूठी तू है। फिर सोनू का एक वीडियो आया सफाई नामा, उतनी में ही तेरी सटक गई दिमाग, अत्ता माजी सटक जी, बेशरम कहीं की। खुद ही जब तुम अपनी प्राइवेसी लीक करती हो, जब तुम अपनी पर्सनल लाइफ पब्लिक में जब तुम बेच देती हो, उस लाइफ से तुम पैसा कमा लिया तो उस पे तुम्हारा कोई भी अधिकार नहीं है, वो ऑडियंस का अधिकार हो जाता है। अगर तुम्हें अपनी पर्सनल लाइफ से इतना ही प्यार है तो कैमरे के सामने ऐसा मत किया कर। अगर तुम करेगी, अगर तू करेगी इस तरीके की हरकतें तो तेरे को सुनना ही पड़ेगा, क्योंकि यहाँ पे तू पूरे के पूरे गलत है। विकास शुरू से तेरे पास थे, था और तू सोनू को गाली दिलवा रही थी। करवा चौथ में क्या बोल रही थी कि मुझे सफेद कफन का जरूरत है। लोग बोलते हैं कि उस कफ, उस सफेद कपड़े को सो पहन के सुकून की नींद सोते हैं, यही बोल रही थी ना। बेशरम कहीं की, तुम्हें थोड़ी भी शर्म नाम चीज नहीं है तुम्हारे अंदर।
अब विकास तुम्हारे पास ही था, सोनू के पास तो एक रात भी नहीं अटकता है। करवा चौथ के दिन भी विकास चला गया, बच्चे का बर्थडे था, बेटे का बर्थडे के दिन भी रात भर नहीं रुका। यही चाहती है ना। और हॉस्पिटल में जब सोनू गई और रात भर रुकना चाह रही थी अपने पति के साथ, उसका दर्द का मजाक बना के रख दिया ये बेशरम औरत। ये लड़ने लगी, बोली कि मैं रुकूंगी विकास के साथ, मैं रुकूंगी विकास के साथ। इस औरत के मन में इतना छल कपट है, ये सोचती है कि कोसों दूर रहे विकास से सोनू, कोसों दूर रहे, क्योंकि क्या पता विकास का कब नियत बदल जाए, सोनू के प्रति कब लाड प्यार आ जाए। ये औरत के मन में यही हमेशा चलते रहता है। अब विकास ने जिंदगी तेरा बर्बाद नहीं किया है, तू सिर्फ नाटक कर रही है, जिंदगी बर्बाद हुआ है असली में तो वो है सोनू और सोनू के बच्चे, कि बाप होते हुए भी रात भर भी नहीं वो बच्चे का प्यार मिल पाता है, रात भर भी अपने बाप से कोई शिकायत नहीं कर पाता है कि कैसा बाप का प्यार होता है, ना ही वो बच्चे के साथ खेल पाता है, ना ही दिल की बातें शेयर कर पाता है। सो गाइस, अभी जो है लाइट कट गई है, मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching. नए तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, अगर मेरी बातों से सहमत है तो प्लीज़ एक लाइक कर दीजिएगा। Thanks for watching.